हेलो एवरीबॉडी, आज हम ज़ीरो वन Knapsack Problem की एक example चेकआउट करेंगे। ज़ीरो वन Knapsack Problem जो है वो Dynamic Programming पैराडाइम इस्तेमाल करता है, ठीक है। इसको और हमारे पास सबसे पहले तो हम डाटा सेट देखते हैं। डाटा सेट में हमारे पास क्या गिवन है कि एक knapsack बैग जो है उसकी मैक्सिमम कैपेसिटी है पचास किलो को, पचास किलो उसके अंदर आ सकता है मैक्सिमम, और जो वेट है तीन आइटम्स का दिया हुआ है, टेन, ट्वेंटी और थर्टी के जी, और उसकी value sixty, hundred and one twenty dollar let suppose. और सिनेरियो ये है कि एक चोर जो है वो चोरी करने के लिए घुसा है एक शॉप पे, और उस शॉप में उसको तीन आइटम दिख रही हैं। ये तीन आइटम हमारे सामने हैं जिनकी वैल्यू सिक्सटी, हंड्रेड और वन ट्वेंटी के जी है। अब ज़ीरो वन Knapsack Problem के सिनेरियो में वो एक आइटम को दो दफ़ा नहीं उठा सकता और कोई भी आइटम या तो पूरा उठाएगा या नहीं उठाएगा, हेंस ज़ीरो वन नेम, ठीक है। ज़ीरो का मतलब नहीं उठाया, वन का मतलब उसने पूरा आइटम उठा लिया। ओके, अब हम इसको फिल करने के लिए अपना बैग के हिसाब से एक कॉलम बना रहे हैं, राइट। के बैग में अगर ज़ीरो के जी वेट हो तो कितना उसमें आइटम्स होंगे, वन के जी में कितना, टेन के जी में कितना आइटम होंगे, ट्वेंटी में, थर्टी में, फोर्टी में एंड फिफ्टी में। अब सबसे पहले हमारे पास आई की वैल्यू वन, यानी कि अगर वो एट, एक आइटम सिर्फ उठा सकता है तो अपने बैग को फिल करेगा। ओके, वन वाले रो में सबसे पहले हमने चेक किया कि अगर दस किलो भरना हो बैग में तो क्या करेगा वो, वो दस किलो का एक आइटम रख देगा, तो वैल्यू कितनी आएगी उसकी, sixty, sixty K G, sorry sixty dollars, sixty dollar उसके पास वैल्यू हो गई, राइट। उसके बाद अगर उसका बैग उसमें उसने ट्वेंटी के जी भरना हुआ तो क्या करेगा, ट्वेंटी के जी का एक आइटम उठा लेगा और उसके पास जो वैल्यू आएगी, टोटल वैल्यू, वो होगी वन हंड्रेड, राइट। और सिमिलरली अगर थर्टी के जी उसने बैग में भरना हुआ तो एक आइटम उठा लेगा थर्टी के जी वाला और वैल्यू उसके पास आएगी वन ट्वेंटी। ये तो होगा क्लियर। अब अगर फोर्टी के जी भरना हुआ उसको अपने बैग में तो क्या करेगा, कुछ नहीं कर सकता। क्यों? वो एक ही आइटम उठा सकता है। अभी हम वो सिनारियो की बात कर रहे हैं जब I one हो। I one का मतलब है कि वो एक ही आइटम अपने बैग में डाल सकता है, ठीक है। एक आइटम बैग में डालेगा तो मैक्सिमम थर्टी के जी वाला डालेगा तो उसकी मैक्सिमम वैल्यू वन ट्वेंटी हो सकती है। सिमिलरली पचास वाले में भी पचास किलो को टच ही नहीं करेगा, तो थर्टी के जी वाला एक आइटम उठाएगा तो वैल्यू वन ट्वेंटी होगी। अब अगर उसको दो आइटम उठाने की सिनारियो आ जाए क्या वो कोई भी दो आइटम उठा के अपने प्लेस कर सकता है बैग के अंदर। तो अगर 10 किलो बैग का वजन है तो ऑफ कोर्स एक ही आइटम होगा जिसकी वैल्यू होगी 60। अगर 20 केजी के है तो भी ऑफ कोर्स एक ही आइटम होगा, क्योंकि एक आइटम को दो दफ़ा नहीं उठा सकता, ठीक है। तो 20 केजी में 100 हो जाएगा। सिमिलरली 30 केजी में 120 वैल्यू की उसके पास चीज़ आएगी। ऐसा ही है? नहीं, ऐसा नहीं है, आपको 160 दिख रहा है। 160 क्यों हुआ? जब 30 केजी उसने बैग में डालना है तो अब उसके पास चॉइस है, या तो वो 30 केजी का एक आइटम उठा ले या 20 केजी और 10 केजी के दो आइटम उठाए ताकि उसकी वैल्यू मैक्सिमाइज हो जाए। तो उसने क्या किया, क्योंकि अब वो दो आइटम उठा सकता है अपने बैग में फिल करने के लिए, तो 20 और 10 केजी 30 केजी बना और वैल्यू के हिसाब से 160 बना, तो ऑफकोर्स मैक्सिमम वैल्यू आ गई 160। देन 40 केजी, अब 40 केजी में अगेन उसके पास क्या ऑप्शन है, दो आइटम उठाने की ऑप्शन है, यानी कि 30 केजी और 10 केजी जब वो उठाएगा तो ये बन जाएगा 40 केजी, और इन दोनों की वैल्यूज को अगर हम ऐड करेंगे तो हमारे पास बनेगी 180, राइट। अब 50 किलो की अगर हम बात करें तो 30 केजी और 20 केजी ये दो आइटम वो अपने बैग में डालेगा तो उसके पास मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी 220, ठीक है, 100 एंड 120। ये आपके पास हो गया दो आइटम उठाने से, राइट। अब ये तो हम सारा कर रहे हैं बगैर किसी फॉर्मूले के। अगर इन चीज़ों को हम फॉर्मलाइज करना चाह रहे हैं, एक फॉर्मूले के थ्रू प्लेस करना चाहे, तो this is the formula, I comma W is equal to maximum of the two arguments. First argument is I minus one comma W, second argument is I minus one comma W minus W I plus value of I. अब जो हमारा आखिरी कॉलम है जिसमें, जिसमें उसके पास तीन आइटम उठाने की चॉइस मौजूद है, तीन आइटम उठा सकता है वो कोई से भी, उससे हम फिल करते हैं इस फॉर्मूले के थ्रू। सबसे पहले आई हमारा है 3 और वेट हमारा है 10, ठीक है, three comma ten. Row number, row वो वाली जिसमें आइटम, जिसमें आपके पास 3 आई की वैल्यू है और कॉलम वो जिसमें आपने 10 किलो बैग में डालना है, कुछ भी नहीं कर सकते। टू कॉमा टेन, ये आपके पास आई माइनस वन से 2 आया, 10 की वैल्यू यानी कि जो रो नंबर 2 जिसकी आई की वैल्यू 2 है वो और 10 या वो बड़ा होगा, या फिर two comma ten minus thirty, W I हमारे पास कितना वेट है 30 और वी आई कितना है हमारा 120, ये हमारे पास ऑप्शन है। अब जब चेक किया तो हमारे पास जो दो आर्ग्यूमेंट्स आए, पहला आर्ग्यूमेंट तो टू कॉमा टेन हो गया और दूसरा आर्ग्यूमेंट टेबल का क्या है two comma minus twenty plus one twenty. अब टू कॉमा माइनस ट्वेंटी हमारे टेबल में है ही नहीं, ठीक है, माइनस ट्वेंटी के जी का हमारे पास इस सिनेरियो में कोई चीज़ है ही नहीं, तो ये वाला सेकंड आर्ग्यूमेंट हमारा कैंसिल आउट हो गया और सिर्फ फर्स्ट आर्ग्यूमेंट की वैल्यू जो है हम प्लेस कर देंगे थ्री कॉमा टेन के अंदर, which is what 60। Similarly next three comma twenty में हम करेंगे टू कॉमा ट्वेंटी, आई माइनस वन की जगह टू आ गया, डब्ल्यू ट्वेंटी हो गया, और अब हमारे पास दूसरा argument two comma two minus thirty plus one twenty. अगर हम देखें तो पहला आर्ग्यूमेंट हमारा क्या बनेगा? टू कॉमा ट्वेंटी और दूसरा argument two comma minus ten plus one twenty. तो टू कॉमा माइनस टेन भी हमारे पास कोई वैल्यू नहीं है इस कॉलम में, तो हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है? फिर एक ही चॉइस है हमारे पास, टू ट्वेंटी वाली जो वैल्यू है, टू कॉमा ट्वेंटी वाली जो वैल्यू है वो हम प्लेस कर देंगे थ्री कॉमा ट्वेंटी में, हमने प्लेस कर दी। अब आ जाते हैं थ्री कॉमा थर्टी में। तो थ्री कॉमा थर्टी के लिए एक आर्ग्यूमेंट है टू कॉमा थर्टी वाली वैल्यू और दूसरा आर्ग्यूमेंट है two comma thirty minus thirty plus one twenty. Okay, अगर हम चेक करें तो टू कॉमा थर्टी जो है वो क्या है? टू कॉमा थर्टी हमारे पास है वन हंड्रेड एंड सिक्सटी और टू कॉमा ज़ीरो क्या है? टू कॉमा ज़ीरो है ज़ीरो प्लस वन ट्वेंटी, ये बना वन ट्वेंटी। तो one sixty is of course greater than one twenty. तो जो हमारा फर्स्ट आर्ग्यूमेंट है two comma thirty, it has the highest value, तो हम वो सेलेक्ट करेंगे और प्लेस कर देंगे थ्री कॉमा थर्टी में। Then three comma forty, three comma forty को सॉल्व करने के लिए आई माइनस वन की जगह आ गया टू, वेट पे आ गया फोर्टी और दूसरा argument two comma forty minus thirty plus one twenty. अब अगर हम चेक करें तो टू कॉमा फोर्टी क्या है हमारे पास? टू कॉमा फोर्टी हमारे पास है वन एट्टी, ओके, और two comma ten plus one twenty ये क्या है हमारे पास? Two comma ten sixty, sixty में वन ट्वेंटी ऐड करेंगे तो आएगा वन एट्टी, तो दोनों वन एट्टी ही है, तो इट रियली डजेंट मैटर, दोनों में से कोई भी आ जाए हमारे पास वन एट्टी ही आएगा थ्री कॉमा फोर्टी के ऊपर, राइट। फाइनली थ्री कॉमा फिफ्टी को फिल अगर हमें करना हो तो हम क्या करेंगे? टू कॉमा फिफ्टी की वैल्यू को चेकआउट करेंगे या फिर टू कॉमा ट्वेंटी की वैल्यू में वन ट्वेंटी ऐड कर देंगे। तो टू कॉमा फिफ्टी हमारे पास है टू ट्वेंटी और टू कॉमा ट्वेंटी हमारे पास है हंड्रेड। हंड्रेड में अगर आप वन ट्वेंटी ऐड करेंगे तो वो भी टू ट्वेंटी बनता है, तो दोनों टू ट्वेंटी ही आ रही हैं, तो हमारे पास टू ट्वेंटी ही आएगा। तो इससे हमने क्या प्रूव किया कि मैक्सिमम जो फिलअप हो सकता है वैल्यू के हिसाब से हमारा बैग, वो आपके पास टू ट्वेंटी डॉलर्स की वैल्यू तक हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता जीरो वन knapsack में, ठीक है। तो thank you very much, I hope you like it, kindly subscribe my channel and click like. Thank you very much.